नमस्कार आप देख रहे हैं प्राइम न्यूस 24 मैं हूँ करते का हलके के लोगों ने MLA बलविंदर लाठी का पुतला चला कर किया रोश प्रदर्शन जिला गुर्दास पुर के विधान सबा हलका श्री हर्गोविंद पुर के कस्बा घुम्मान में आम जंता ने रोश के चलते हलका विधायक बलविंदर सिंग लाठी का पुतला जला कर रोश मार्च निकालते हुए रोश प्रदर्शन किया प्रदर्शन कारी लोगों का कहना था कि कस्बा घुम्मान में पंजाब सरकार के द्वारा सीवेज और पानी की पाइप लाइन का काम 16 करोड की लागत से करवाया जा रहा है और ये काम घुमान की जनता की सुविदा को ध्यान में रखते हुए पंजाब सरकार के द्वारा करवाया जा रहा है लेकिन हलका विधायक के हस्त शेप के कारण कस्बा घुमान की वार्ड नमर 11 को इस विकास कारे से बहार रखा जा रहा है और जब जनता पूछती है कि ऐसा क्यूं किया जा रहा है तो जनता को कहा जाता है कि नेशनल हाईवे बनना है जिसके कारण इस वार्ड में सीवेज और पाइपलाइन नहीं डाली जा सकती वही प्रदर्शन कारियों का कहना था कि वार्ड नमर 11 के हालाद बत्तर बने हुए है और ये राजनीतिक लोग इस वार्ड को राजनीती की भेट चड़हा रहे हैं प्रदर्शन कारियों ने पंजाब सरकार से अपील की कि सरकार खुद चेक करवाए और सारा काम अपनी देख रेक में करवाए ताकि सरकार के द्वारा करवाए जा रहे हैं विकास कारियों का सबी लोगों को लाप मिल सके प्राइम न्यूस 24 के लिए गुर्दास पूर से चतिंदर कुडल की रिपोर्ट के लिए और कोई सुनवाई नी हो रिए इस कलोणी दी जदो एक लोनी जटा ले बाट लगा भी थे नहीं है तो साड़े कमाना दे बेचेगा और सारे कमाना देलो गुए अव्ड़ यह बार्दा बंदानी ओथे रह रह एकां नी साड़े कि दिन देल नहीं संन्वाई कि द्य कोई बनाई ना कुछ सड़क तो सड़क फुटी-फुटी किनी वरी क्या होना नभी सड़क दावी तुसी करो कुछ लेकिन कोई त्यान लिया उस पास से जो कमांदे सारे लोग नहीं थे कठे होए हैं मांगे है कि जेडा सीवरेज प्रजेक्ट कमांड आवास ते आया ही सड़े सुड़ा क्रोड पिया होदे बास ते पास होए ही उस वे चो ग्यारा नंबर जेड़ी वाड़ा उन्हों बिलकुल लग कर दिता गया ना होदे वे सीवर्दा जेड़ा वाओ लाइन जारी है ना पानी दी गालगी कह रहे है कि वेचे नैशनल हाई वे आ रहे है सबांद वे ते जड़ी हैं सीएम साब नुवी चिठी लेख रहे हैं ते दुजी गालब रोधी तर देनेता उनना नुवी लेख रहे हैं जल्दी दो जल्दी जड़ी जड़ा वाई जड़ी वाड़ नंबर 11 वाई इन वे दो शामले किता जावे जेसकार के जड़ा लोका मत यरा पादिव झाने